नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे, आपने जो वीडियो के नीचे कमेंट्स किए थे उसका आंसर इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो भाई आप भी कमेंट्स वीडियो के नीचे कर सकते हैं। हर रोज़ शाम को जो छः सात बजे के करीब वीडियो आता है उसमें मैं आंसर आपको देने की कोशिश करता हूँ। तो वह चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि हर रोज़ आपको नई नई अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं शॉर्टली तरीके से। एक आरोप रॉय है, उन्होंने पूछा है सर कोलकाता में manpower office कहाँ पर है? भाई कलकत्ता में कहाँ पर है ये तो मैं नहीं बता सकता, वो तो आपको ढूंढना पड़ेगा। अगर लगभग कलकत्ता में 22 यूपी अगर बात करें, उसमें मेरी जो बुक है उसमें 1600 manpower हैं, उसमें कलकत्ता में 22 ऑफिस हैं अकेले कलकत्ता में, तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आप चाहें तो बुक भी परचेज कर सकते हैं, उसमें पूरी डिटेल भी मिल जाएगी आपको। अशोक मेघवाल बोलते हैं सर एमओएल पेपर आने के बाद वीज़ा कंफर्म आएगा या नहीं? देखिए एमओएल की बात यह है कि वीज़ा कंफर्म हो जाता है एमओएल आने के बाद में, लेकिन कई बार पॉइंट दस परसेंट चांस कई बार कैंसिल हो जाते हैं, कंपनी कैंसिल कर देती है, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। सेम वही कंडीशन है कि आपकी टिकट कंफर्म हो गई, आप फ्लाइट कर रहे हैं, लेकिन आपकी फ्लाइट कैंसिल हो सकती है। ये कभी कभार होता है ना, सेम वैसे ही ये पोजीशन है। हेम, हेमताराम रेवार बोलते हैं सर जी राजस्थान में टोटल कितना manpower office है, इसके बारे में वीडियो बनाया कि नहीं? भाई राजस्थान में लगभग पचपन manpower office हैं, इस बुक के माध्यम से भी मैंने बता रखा है, बाकी वीडियो भी बना रखा है। पूरे राजस्थान में पचपन manpower office. गोपेश्वर प्रसाद बोलते हैं सर मेरा visit visa आया था छब्बीस फरवरी को, वीज़ा वैलिड थ्री मंथ है और period of stay one month है। वीज़ा में इसके लिए मतलब है वीज़ा एक महीने का है, तीन महीने का, तीन महीने में कब तक ट्रेवल कर सकते हैं? देखिए ये बात सभी लोगों के ऊपर लागू होती है भाई। देखिए दुबई का वीज़ा आता है, आप सबको पता ही है। उसमें क्या होता है कि मान लो अब ये दुबई का वीज़ा आया, कहाँ का है मुझे नहीं पता, इसमें इसमें लिखा है कि भाई एक महीने period of stay period of one month, आप एक महीने तक वहाँ पे रुक सकते हैं। बाकी वीज़ा की वैलिडिटी है वो तीन महीने की होती है। जैसे सेम कंडीशन आप जैसे दुबई का वीज़ा लेते हैं, ठीक है जी, तो उसमें आपको वीज़ा दो मंथ के वैलिडिटी होती है, यानी आज आपको वीज़ा मिला है उसमें आप वीज़ा वन मंथ का ही है, लेकिन दो महीने तक आप कभी भी दुबई जा सकते हैं। बहुत सारे देशों के होते हैं जिसमें किसी में छः महीने तक का होता है। जैसे मलेशिया का वीज़ा की बात करें तो वीज़ा passport में लग गया, स्टाम्प हो गया, तो उसमें छः महीने की वैलिडिटी होती है, छः महीने में कभी भी आप फ्लाइट कर सकते हैं। एक वीज़ा वो होता है जिसमें पंद्रह दिन की होती है, ऐसे अलग अलग तरीका होता है। धर्मपाल सिंह डूनवा बोलते हैं सर पीसीसी क्या होता है? भाई पीसीसी पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट होता है जो बहुत सारे देश मांगते हैं, कुवैत में भी मांगा जाता है। शुभम बाबा बोलते हैं सर मेरा एक सवाल है, इसके लिए कैसे होगा, वी के एम्प्लॉयमेंट वीज़ा कैसे मिलेगा, मुझे क्या करना पड़ेगा? इसके लिए एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के लिए भाई आपको manpower office में अप्लाई करना पड़ेगा। एंड आपके नज़दीक में देखो government authorise manpower office है, वहाँ से कॉन्टेक्ट करेंगे तो आपको वीज़ा मिल सकता है। परशुराम प्रसाद बोलते हैं सर दुबई अबू धाबी में कोई भी वी गवर्नमेंट लेबर लॉस की सैलरी का बढ़ा रही है, वो कंपनीज की सैलरी भी गवर्नमेंट की तरफ से डाली जाए अच्छा रहेगा, क्योंकि कुछ कंपनियां लेबर की सैलरी भी कटिंग कर लेती हैं। देखिए वो संभव नहीं है ऐसा। आपने ये आपका इनका एक क्वेश्चन ये है कि कुछ कंपनियां तनख्वाह बढ़ा रही हैं तो सैलरी है ना वो यूएई की सरकार है वो वर्करों के लेबर अकाउंट में डालें ताकि कंपनियां गड़बड़ ना कर सके, तो ऐसा संभव नहीं है। यूएई सरकार उन्हीं के अकाउंट में डायरेक्ट डालती है अपनी तरफ से जो सरकारी मुलाजिम होते हैं। अब जो वर्कर होते हैं वो दस जा रहे हैं, पाँच आ रहे हैं, तो ऐसा संभव नहीं है। किसी भी देश में ऐसा रूल नहीं है और आगे भविष्य में ऐसा रूल बनेगा भी नहीं कि कंपनी सरकार के अकाउंट में पैसा जमा कराए, सरकार आपके अकाउंट में जमा कराए, ऐसा संभव नहीं है। ये सिर्फ गवर्नमेंट जो एम्प्लॉय होते हैं, जैसे इंडिया में बात करें टीचर्स हैं कोई भी हैं, तो उनको डायरेक्ट सरकार अपनी तरफ से तनख्वाह देती है, कहीं ऐसा नियम है नहीं। फिटनेस हब बोलते हैं सर मैं यहाँ एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर आया हूँ, मैंने इंडिया में पैसा दिया है एजेंट को और कुछ एलएलसी कंपनी का काम है और ना नहीं है और मुझे इंडिया आना है, कंपनी passport नहीं दे रही है, बोल रही है कि आपका वीज़ा लग गया है, अभी तक वीज़ा लगा नहीं, बायोमेट्रिक फिंगर टेस्ट नहीं हुआ है, मैं क्या करूँ, एडवाइस दें। बिल्कुल अगर आपको कुछ बताया था वो आपके साथ में मैचिंग नहीं हो रहा है तो आप वापस इसलिए आ सकते हैं कि आपका अगर मेडिकली नहीं हुआ है, बायोमेट्रिक नहीं हुआ तो वीज़ा कहाँ से लगेगा। सबसे पहले शुरुआत तो वो होती है, मेडिकल होता है, फिर बायोमेट्रिक होता है, फिर वीज़ा प्रोसेस आता है। तो आप passport उनसे ले सकते हैं क्योंकि अभी तक उनका कोई खर्चा नहीं हुआ है। और passport नहीं दें इसका मतलब आपका वीज़ा डॉक्यूमेंट वो स्टार्ट नहीं हुआ, इसका मतलब visit visa में अभी है वहाँ पे, और visit visa में हैं तो भाई आप शिकायत कर सकते हैं, visit visa का passport कोई रख नहीं सकती। हाँ, इंडिया से अगर आप एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे गए हैं तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है, वो फिर आपके पैसा चुकाना पड़ेगा अगर आप तुरंत आते हैं तो, या फिर आप अपने एजेंट के साथ में डील करें। नरेंद्र कुमार शर्मा बोलते हैं सर कुवे कुवैत इंडिया वापस आना है, passport नहीं दे रहा है, एम्बेसी में कोई मदद नहीं हो रही है तो क्या करें। कुवैत से इंडिया वापस आना है, इसमें बहुत तरीके के रीज़न हो सकते हैं। अब आपका कौन सा रीज़न है भाई, ऐसे कैसे passport दे देंगे, आप कब गए, क्या हुआ, क्या आपने किया वहाँ पे, वो तो आप बात कर सकते हैं तभी संभव है, इससे ऐसे तो पता नहीं लगेगा। मनोज कुमार बोलते हैं सर बहरीन का इमिग्रेशन कहाँ होगा, मुझे एयरपोर्ट से वापस कर दिया। बहरीन का इमिग्रेशन देखिए, किसी भी देश का इमिग्रेशन कहाँ होता है, संबंधित एम्बेसी में होता है, वहीं होगा। एम्बेसी आप कहाँ से हैं वहाँ कांटेक्ट करें, आपने वीज़ा किसने दिया, क्या हुआ, बिना इमिग्रेशन आप कैसे चले गए, आपके passport में क्या था, वो तो इतनी बातें तो उसमें देखेंगे तो पता लगेगा भाई। सुमन्या चौधरी बोलते हैं प्लीज़ मेरे कमेंट का रिप्लाई दें, हेवी ड्राइवर में जाना है भाई को तो लाइसेंस और बैंक अकाउंट कुवैत अलमराई में कंपनी देगी या खुद का भुगत बजट से करना पड़ेगा। देखिए पहली बात तो मुझे लगता है कि ये आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि अलमराई में आपको ड्राइवर का जॉब मिल जाएगा। दूसरी बात, अगर कंपनी आपको लेके भी जा रही है तो कंपनी लाइसेंस बनाती है, कंपनी अकाउंट खोलती है, आपको खुद से कुछ नहीं करना पड़ेगा, सब कुछ कंपनी करती है। देवेंद्र शर्मा बोलते हैं, धीरेन्द्र शर्मा बोल रहे हैं सर तीन एक दो हज़ार बाईस को मेरा ऑफर लेटर दुबई का टारगेट कंपनी से पहले गलती से इलेक्ट्रिशियन हेल्पर में सैलरी ग्यारह सौ दे रहा है, फिर कंप्लेन करने पर भी चार तीन दो हज़ार बाईस को पूछ अठारह सौ ग्राम का ऑफर लेटर दिया, एक दिन के अंतर में ऑफर लेटर चेंज हो सकता है क्या, स्थिति में क्या करूं? भाई इसमें देखिए गड़बड़ हो जाती है, कंपनियां बड़ी तेज़ होती हैं। दो तरह के एग्रीमेंट होते हैं, मैंने पहले वीडियो बना रखा है, एक आपको दिखाने वाला फर्जी ऑफर लेटर, एक ओरिजिनल ऑफर लेटर दूसरा होता है। एक जो मोरे द्वारा रजिस्टर्ड ऑफर लेटर होता है वो होता है ओरिजिनल, और डुप्लीकेट तो ऑफर लेटर कंपनी अपनी तरफ से कुछ भी बना ले। बाकी एक दिन में संभव तो नहीं है, बाकी अगर एक्टिव हो तो हो भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी तो भाई ऑफर लेटर देखने पे पता लगता है। सुमन्या चौधरी ने फिर क्वेश्चन किया है कि सर फुल अमाउंट कब देना चाहिए? फुल अमाउंट का मतलब होता है आपका काम हो गया तो पैसे पेमेंट करके फ्लाइट करो, डॉक्यूमेंट लो आप। नमस्ते सर, मैं दुबई में हूँ, कंपनी से रिजाइन करना चाहता हूँ, छः महीने कितने दिन से लगेंगे? जिस दिन से मैं यहाँ आया हूँ वीज़ा की तारीख से मैं एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पर आया था, यहाँ आके जो वीज़ा लगा उसके एक महीने की तारीख है। देखिए, आप कभी भी अगर किसी कंपनी में इस्तीफ़ा देना चाहते हैं, रिज़ाइन देना चाहते हैं, तो जिस दिन आप जॉब लगे थे, आपका ऑफर लेटर पे साइन हुआ था, तब से ये स्टार्ट होता है, ठीक है। उसके बाद आप जिस दिन रिजाइन दोगे उसके आगे तीस दिन आपको काम करना पड़ता है। अगर आप तीस दिन काम नहीं करोगे, आज ही आपने ऑफर लेटर पे साइन, रिजाइन लेटर पे साइन दिया और आप ही आप बोलते हो आज ही मुझे छुट्टी चाहिए, तो आपको आठ सौ या हज़ार दराम के लगभग आपको खर्चा आपकी जेब से भुगतना पड़ सकता है। जगराम बोलते हैं सर जी नमस्ते, मैं यूपी युगांडा युगांडा से हूँ। मेरी प्रॉब्लम है कि कंपनी हर महीने सैलरी नहीं देती है, देना चाहती है, जब हम स्ट्राइक करते हैं तब दे देती है, मगर जिस कंपनी वो कंपनी लोगों को वीज़ा ख़त्म होने के बाद भी कैंसिल नहीं करती, वो वीज़ा लगाती ही नहीं है, सैलरी नहीं देती है। भाई बड़ी प्रॉब्लम है। फिर आप अगर इतने लोग बैठे हैं, तनख्वाह नहीं दे रही है, वीज़ा नहीं लगा रही है, सैलरी नहीं दे रही है, या समय पर आपका डॉक्यूमेंट रिन्यू नहीं कर रहा है, फिर भी आप वहाँ पर बैठे हैं, तो गलती किसकी है? अगर किसी के घर में जा रहे हैं वहाँ पे इज्जत नहीं हो रही है, फिर आप फिर भी वहाँ पे बैठे रहते हैं, तो इस गलती किसकी है? कंपनी के खिलाफ एक्शन लीजिए, मुकदमा दर्ज करवाइए लेबर कोर्ट में और वहाँ से फ्री करो। आप कौन से देश में वो तो आप पे डिपेंड करेगा। My village my vlog sir Dubai में कितने साल का वीज़ा लगा रहे हैं अभी? अगर तीन साल का लगा रहे हैं तो दो साल पे रिटर्न आ सकते हैं क्या? बिल्कुल आ सकते हैं, एक साल से भी आ सकते हैं। वीज़ा से आपका यूरोप देशों में कई दस दस साल का लगता है, तो क्या वो नहीं आ सकते? वीज़ा आपका फ्री जोन में तीन साल का लग जाता है, लेकिन एक साल से आपके ऑफर लेटर में वो मेंशन होगी वो बातें, एक साल दो साल से आप छुट्टी आ सकते हैं। सुरेश सिंह बोलते हैं सर नमस्ते, मैं आपको पिछली वीडियो में कमेंट किया था बट आपका रिप्लाई नहीं आया। सुरेश ओमान में हूँ, मुझे आपसे एक सजेशन चाहिए। मेरा लेबर कार्ड नहीं बना है अभी तक, मुझे थ्री मंथ हो गया है आए हुए, पहले वाली कंपनी छोड़ दी है, वहाँ एनओसी लेना ऑलरेडी पैसे पे कर चुका पर कर चुका। अगर लेबर कार्ड नहीं बनता तो एयरपोर्ट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? देखिए ये बातें आपकी समझ में आ गई हैं। एनओसी ले ली, एनओसी के आपने पैसे दे दिए कंपनी से, दूसरी कंपनी आपने ज्वाइन कर ली, उसमें लेबर कार्ड नहीं बना है, तो आप लेबर कार्ड नहीं बना है, आपका passport में वीज़ा लगा हुआ है लेकिन लेबर कार्ड नहीं बना है, तो आप आ सकते हैं लेकिन वापस कैसे जाओगे, दिक्कत हो जाएगी ना। लेबर कार्ड बना के अगर आप आते हैं तो वापस भी जा सकते हैं, तो इसके लिए इजी रहेगा। आप अवधेश कुमार ने पूछा है सर नमस्कार, हम आप हम आपको धारा 107 116 के 16 का नोटिस मिला है और एसडीएम से मिलने को बोला गया है, अगर मैं मिलने नहीं अगर मैं नहीं गया मिलने को, हम कुवैत के लिए पीसीसी करवाए हैं, क्या करवाया है, क्या पुलिस वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम होगा? अगर प्रॉब्लम अगर प्रॉब्लम होता है तो क्या करें? देखिए 106 116 यानी पुलिस ने कहीं ना कहीं अतिक्रमण से संबंधित ये मामला है जिसमें राजकार्य में बाधा डालना, एक तरीके से देखा जाए तो पुलिस होती है, एसडीएम वगैरह कोई सरकारी कर्मचारी वहाँ जाते हैं और आपने उनका विरोध किया है, जी हाँ, तो पुलिस के एसडीएम के पास एक अच्छा ऑप्शन होता है। जैसे महिलाओं के पास दहेज पड़ता है ना, परिवार में कोई छोटा सा लड़ाई झगड़ा हो, पति के खिलाफ में दहेज मुकदमा करा दो, सरकारी ऑफिसर बस ऑप्शन यही है, 106 116 की धारा लगाते हैं, आ जाओ जी हमारे पास में, नोटिस भेज देते हैं कि आपने सरकारी राजकार्य में बाधा डालने का ऐसा मुकदमा लगा देते हैं। तो अभी आपको नोटिस मिला है, आपको पेश होकर अपनी सफाई देनी चाहिए, उसमें सफाई नहीं दोगे तो आपको हो सकता है आपके खिलाफ में एक्शन ले लिया जाए। तो एक्शन अगर ले लेते हैं तो उसके बाद पीसीसी करवाते हो तो दिक्कत है, एक्शन लेने से पहले आपने पीसीसी करवा ली तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और पीसीसी मेरे हिसाब से लगभग छः होती है, तो इस हिसाब से आप करवा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो I hope ये कुछ क्वेश्चन थे, ये आपके कुछ क्वेश्चन थे, मैंने आपको आंसर देने की कोशिश की है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, अगर आप नए हैं, आपका कोई कमेंट है तो आप नीचे राइटिंग में लिख दीजिएगा, उसके बाद में हम आपको रिप्लाई नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ।